हेलो ट्रेडर्स, तो वालों स्वागत है आपका आज के इस नई वीडियो में। मेरा नाम है हर्ष दलाल और और आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे सेटअप के बारे में जिसे मैंने आज के दिन पर्सनली यूज किया है और उससे मैंने सिर्फ एक लोट से मैंने छः हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास कमाए हैं। तो एक लोट पे छः हज़ार रुपये का Profit जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है भाई। वैसे तो हम यहाँ से लगभग साठ हज़ार भी कमा सकते थे, क्योंकि जो मूवमेंट आई है बयालीस हज़ार से लेकर उनतालीस हज़ार पाँच सौ तक आई है, मतलब कि लगभग ढाई हज़ार मार्केट गिरा है, ढाई हज़ार पॉइंट मार्केट गिरा है। लेकिन मैंने जो एंट्री की थी वो एंट्री मैंने यहाँ पर की और मैं केवल यहाँ तक होल्ड कर पाया उसे, उसमें ही जो मुझे Profit मिला, Profit को लेकर मैं निकल कर भाग गया भाई और मैंने मार्केट बंद कर दिया, क्योंकि एक लॉट पे जो Profit होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है छः हज़ार रुपये का। लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्या है कि सही ट्रेड कैसे फाइंड आउट करें कि मार्केट जो गिरेगा वो लंबा गिरने वाला है और कब तक हम उसे होल्ड कर सकते हैं। देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि Profit को होल्ड करना बहुत ज़्यादा रिस्की है। देखिए मैं भी इंसान हूँ, आप भी इंसान हैं, तो सबकी एक ही साइकोलॉजी होती है। जब हमें पाँच सौ रुपये का लॉस होता है तो हम उसे होल्ड करते हैं, और जब वो पाँच सौ का लॉस दो हज़ार में कन्वर्ट हो जाता है तो दो हज़ार का लॉस हम बुक कर लेते हैं। उसके बाद अगर वो दो हज़ार का लॉस कवर हो रहा है, कोई मूवमेंट आपको ऐसी मिले जो दो हज़ार का लॉस है आपका वो कवर होता है और आपको अगर दो सौ रुपये Profit में भी दिखेंगे ना तो आप उसे लेकर भाग जाओगे, Profit देखते ही आप भाग जाओगे। और अगर आपको पाँच सौ, छः सौ, एक हज़ार रुपये का Profit मिल जाए ना भाई, तो आप कंपलसरी ज़रूर भाग जाओगे उसे लेकर, क्योंकि Profit से आपको डर लगता है, Profit को आप होल्ड नहीं कर पाते हो। और जब आप Profit बुक कर लेते हो एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच सौ रुपये का, जैसे कि मैंने एक लॉट पे छः हज़ार का Profit बुक किया, लेकिन उसके बाद मुझे बहुत ज़्यादा पछतावा हुआ कि मार्केट बहुत ज़्यादा गिरा और मैं बस यही सोचता रह गया भाई कि अगर मैं इसे होल्ड कर लेता भाई तो यार कम से कम पचास हज़ार के आसपास Profit होता मेरा, लेकिन होल्ड नहीं किया मैंने। ठीक है, जैसी मेरी साइकोलॉजी है वैसी आपकी साइकोलॉजी है। तो मैं अपने ऊपर वीडियो बना रहा हूँ तो ये आप समझिए कि मैं आपके ऊपर बना रहा हूँ। तो मैं आज आपको कुछ ऐसा सिखाऊंगा जिससे मैंने खुद सीखा है, तो मैं खुद भी सीखूंगा और आपको भी सिखाऊंगा, क्योंकि भाई मेरा जो trading में करियर है वो अभी अभी शुरुआत का है। मैं सिर्फ एक लोट पे ट्रेड करता हूँ, ठीक है, आपको भी सिखाता हूँ, मैं खुद भी ट्रेड करता हूँ और मैं आपको अपना अकाउंट भी दिखाऊंगा। मैं सिर्फ दस हज़ार रुपये अकाउंट में रखता हूँ और सिर्फ एक लोट से मैं अपने करियर की शुरुआत कर रहा हूँ। जिन्हें भी अपने करियर की शुरुआत करनी है trading में तो सिर्फ एक लोट से बाई या सेल कीजिए। तो जिसके लिए ये वीडियो बनाई जा रही है उसके लिए बात शुरू करते हैं भाई कि आपके सामने कुछ सिग्नल्स दिख रहे हैं। यहाँ पे सेल सिग्नल मिल रहा है, मार्केट गिर गया, बाई सिग्नल मिला है, मार्केट ऊपर, सेल सिग्नल मिला है लेकिन मार्केट गिरा नहीं है। तो मैं आपको इसका भी आपको इलाज बताऊंगा कि सेल सिग्नल मिलता है लेकिन मार्केट गिर नहीं रहा है, तो ये फेक सिग्नल आपको कैसे अवॉइड करने हैं।
तो वो चीज़ मैं बताऊंगा, वीडियो आप बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो वीडियो को मैं ज़्यादा लंबी नहीं करूंगा, मैं आपको सीधा बता देता हूं। ये जो मैंने चार्ट ओपन किया हुआ है ये मैंने ट्रेडिंग व्यू पे किया हुआ है, ठीक है। तो ट्रेडिंग व्यू के जो वेबसाइट है वो सब लोग जानते हैं भाई। ट्रेडिंग व्यू आपको ओपन कैसे करनी है, गूगल पे जाके ट्रेडिंग व्यू सर्च कीजिए, आपके सामने चार्ट ओपन हो जाएगा। तो ये बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट लगाया हुआ है। अभी बात करते हैं इन Indicators की, ये मैंने Indicators कौन से लगाए हुए हैं तो यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैंने एक indicator ये यूज किया है यहाँ पे यूटी बॉट अलर्ट्स, दूसरा है सुपर ट्रेंड, तीसरा है ट्वेंटी फाइव ई एम ए। देखिए मैं इन सबको काट देता हूँ, आपके सामने मैं दोबारा से लगाऊंगा इनको। Indicators में सर्च करना है आपको, सर्च करना है ई एम ए, ठीक है। ई एम ए आप जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने लिखा आएगा मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप, ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। इसकी जो सेटिंग रखनी है वो आपको सेटिंग में 25 कर देना है, इसकी लेंथ को बस। ये लेंथ मैंने 25 की है, इसके बाद मैंने कुछ भी यहाँ में छेड़खानी नहीं करी है। तो ये आपके सामने यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। दोबारा Indicators में जाना है, जल्दी जल्दी मैं इसलिए बता रहा हूँ भाई ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। इसमें सर्च करना है यू टी बॉट, ठीक है, यू टी बॉट। तो जैसे ही आप यू टी बॉट यहाँ पे सर्च करोगे तो आपके सामने ये वाला जो लिखा हुआ आएगा यू टी बॉट अलर्ट्स। तो आपको ये अलर्ट्स पे क्लिक करना है। तो अलर्ट्स पे क्लिक कर दिया आपने तो ये आपके सामने ओपन हो गया। तो इसकी सेटिंग आप देख लीजिए, यूटी बॉट अलर्ट्स की सेटिंग है। यहाँ पे की वैल्यू जो आपको तीन रखनी है, ए टी आर पीरियड आपको एक रखना है। केवल इतनी सी सेटिंग आपको करनी है, इसमें कोई भी छेड़खानी दूसरी नहीं करनी है, ना स्टाइल में ना विजिबिलिटी में। केवल इनपुट्स में आना है और की वैल्यू को तीन और ए टी आर पीरियड को एक रखना है। इतनी सी सेटिंग है बस। तीसरा जो indicator है वो आपको बता देता हूँ। Indicators में सर्च करना है आपको सुपर ट्रेंड। सुपर ट्रेंड जैसे ही आप सर्च करोगे, सुपर ट्रेंड आपको सबसे पहले आपको सिंपल वाला मिलेगा, ठीक है। बाकी आपके सामने बहुत से सुपर ट्रेंड है और हर indicator यहाँ पे कई तरह से मिलेगा, लेकिन आपको सिंपल यूज करना है पहला वाला सुपर ट्रेंड सिंपल जो लिखा हुआ है। और सुपर ट्रेंड की जो सेटिंग है वो आपको बता देता हूँ, जो दस तीन लिखा हुआ है इसको बीस तीन कर देना है बस, बीस और तीन, ए टी आर लेंथ को बीस, फैक्टर को तीन। क्लियर हो गया। टाइम फ्रेम वगैरह कुछ भी आपको छेड़खानी नहीं करनी है, बस बाहर निकल जाना है। तो आपके सामने मैंने यूज किए हैं twenty five E M A, U T bot तीन एक है, सुपर ट्रेंड बीस और तीन है, ठीक है। अभी इनका जो यूज है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए पिछली वीडियो आपने जैसी भी देखी है, स्किप की है बिना स्किप की है मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपको अब स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ भाई। स्ट्रेटजी को भाई मैं विनती करके आपसे कहता हूँ, स्ट्रेटजी को अच्छे से समझें ताकि आप एक अच्छा Profit कमा सकें। अच्छे से नहीं समझेंगे भाई तो हो सकता है आप लॉस के भागीदार बन सकें। सिग्नल्स का आप मतलब समझ गए होंगे, जो बॉट अलर्ट्स के सिग्नल्स हैं यहाँ पे बाई और सेल के, इनका मतलब क्या है कि सेल सिग्नल का मतलब है आपको पुट बाई करना है और बाई सिग्नल का मतलब है आपको कॉल बाई करना है। इतना समझ गए भाई, जब बाई सिग्नल मिलेगा कॉल बाई करना है, जब सेल सिग्नल मिलेगा आपको पुट बाई करना है। अभी आप यहाँ पे देखिए, ये सेल सिग्नल मिला है यहाँ पे आपको, लेकिन मार्केट यहाँ पे गिरा नहीं है। इन फेक सिग्नल से कैसे बचेंगे वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा और अभी बताने वाला हूं। बस आपको थोड़ा सा, बस दो मिनट आपको वीडियो अच्छे से समझनी होगी कि बाई और सेल कब करना है, कब इन फेक सिग्नल से आप बच सकते हो। तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सेल सिग्नल मिलेगा आपको, ये आपका अलर्ट है, ठीक है, ये इसका नाम भी अलर्ट है, यूटी बॉट अलर्ट, और ये अलर्ट करता है कि यहाँ पे सेलिंग आने वाली है। तो आपको सेल सिग्नल जब लिखा हुआ आएगा तब आपको अलर्ट होना है। दूसरा आपके सामने है indicator यहाँ पे सुपर ट्रेंड का। सुपर ट्रेंड रेड हो जाएगा, मतलब कि डबल कंफर्मेशन हो गया, मार्केट गिरने वाला है, ठीक है। यहीं पे आपको सेल सिग्नल मिला और सुपर ट्रेंड भी कह रहा है कि मार्केट गिरने वाला है। दो अलर्ट आपको मिल गए। कंफर्मेशन आपको कब मिलेगा, ट्रेड कब लेनी है आपको, जब 25 EMA के मार्केट नीचे आएगा। जब कोई भी कैंडल पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है, ठीक है, मैं बार बार नहीं बताऊंगा आपको, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम मैंने लगाया हुआ है। जब 25 EMA के नीचे कोई कैंडल क्लोज करेगी, ठीक है, यहाँ पे देखिए कैंडल ने क्लोज किया है, जब इस EMA के नीचे कैंडल क्लोज करेगी तब आपको एक पुट बाई करना है, ठीक है, तभी आपको एक पुट बाई करना है। और टारगेट भाई मैं कभी नहीं बताता हूँ, ठीक है, टारगेट तो मैं कभी नहीं बताता हूँ, जितने में आपको संतुष्टि हो सके, जितना आपको अच्छा Profit लगे उसमें आप निकल जाइए। क्योंकि भाई मैं खुद यहाँ पे एक लोट पे छः हज़ार रुपये लेकर निकल गया, जो कि वो बीस हज़ार भी हो सकते थे, लेकिन मैं आपको ट्रेड दिला सकता हूँ एक अच्छी वाली, ठीक है। कंफर्मेशन आपको EMA से लेना है। यहाँ पे देखिए बाई सिग्नल मिला, सुपर ट्रेंड ग्रीन है, ठीक है, दो सिग्नल यहाँ पे आपके अलर्ट हैं, बाई सिग्नल मिल गया, सुपर ट्रेंड ग्रीन है। लेकिन तीसरा कंफर्मेशन क्या है, EMA के ऊपर होनी चाहिए, और जब कॉल बाई करना है आपको तो EMA के कैंडल ऊपर होनी चाहिए, वो भी ग्रीन। बात करते हैं इस फेक सिग्नल की कि इससे कैसे बचना है। देखिए सेल सिग्नल मिला है आपको केवल देखने के लिए, सेल सिग्नल मिला है अलर्ट के लिए, ठीक है, कि यहाँ पे सेलिंग आ सकती है। लेकिन सुपर ट्रेंड यहाँ पे ग्रीन है, तो सुपर ट्रेंड ग्रीन है तो आपको सेल नहीं करना है। दूसरी चीज़, जो 25 EMA आपके सामने, इसके नीचे कैंडल क्लोज नहीं हुई है, तो सिर्फ सेल सिग्नल देख के आपको ट्रेड नहीं लेनी है, तो आप ऐसे फेक सिग्नल से भी आप बच सकते हैं।
इतना समझ में आपकी में आ चुका होगा। अभी मैं बात करता हूँ स्टॉप लॉस की। भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टॉप लॉस। तो स्टॉप लॉस आप लगाओगे कब? जब आप ट्रेड में एग्जीक्यूट कर दोगे। भाई जब आप ट्रेड ले लोगे उसके बाद ही आपको स्टॉप लॉस लगाना है ना। तो मैं आपको सिंपल बता देता हूँ, किसी भी कैंडल पे जब आप एंट्री कर रहे हो, एंट्री कब करोगे? जब कैंडल ईएमए के नीचे आ जाएगी तभी तो पुट बाई करना है आपको। पुट बाई कब करना है? जब ईएमए से कैंडल नीचे आ जाएगी। और स्टॉप लॉस लगाना आपको ईएमए के ऊपर। ईएमए के ऊपर अगर कैंडल क्लोज करती है, कोई भी कोई भी कैंडल कभी भी ईएमए के ऊपर क्लोज कर रही है, मतलब कि ट्रेंड बदल सकता है, तो आपको अपना स्टॉप लॉस दे देना है। इतना आपकी समझ में आ चुका होगा। स्टॉप लॉस आपको कहाँ पे लगाना है? ईएमए के कैंडल ऊपर अगर क्लोज करती है तो आपको स्टॉप लॉस लगाना है। और अगर कॉल साइड की बात करें तो आपको ईएमए के नीचे स्टॉप लॉस लगाना है। ईएमए के नीचे कैंडल कोई भी क्लोज करेगी तो आपको स्टॉप लॉस दे देना है। स्टॉप लॉस बता दिया मैंने, एंट्री बता दी मैंने, और Indicators मैंने बता दिए, और यूज कैसे करना है वो सब कुछ मैंने बता दिया। अब बात करते हैं थोड़ी सी बैक टेस्टिंग, ठीक है। बैक टेस्टिंग के लिए वीडियो वैसे थोड़ी ज़्यादा लंबी हो सकती है, तो मैंने यहाँ पे फेक सिग्नल भी बता दिया आपको अवॉइड कैसे करना है। तो वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होनी चाहिए, तो मैंने आपको जो मेन मेन रूल्स हैं वो आपको समझा दिए हैं। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोई रूल है वो इतना है केवल कि जो 25 EMA मैंने आपको बताया है, इसके कैंडल नीचे क्लोज करेगी तभी आपको पुट बाई करना है। अगर कैंडल ऊपर क्लोज करेगी तभी आपको कॉल बाई करना है, वो भी अलर्ट्स के साथ में, ठीक है, सिग्नल्स के साथ में। सुपर ट्रेंड आपको देखना है, ट्रेंड के खिलाफ कभी जाना नहीं है भाई। ट्रेंड चल रहा है डाउन में, आपको अगर सिग्नल मिलता है बाई का तो आपको ट्रेड नहीं लेनी है कॉल की। ट्रेंड के खिलाफ कभी नहीं जाना है भाई, ट्रेंड के खिलाफ जाओगे भाई तो हमेशा लॉस ही मिलेगा। तो बात करते हैं Profit की। भाई एक लॉट में मैंने 6000 का Profit लिया है, देख सकते हैं सिर्फ तिरसठ सौ, सिर्फ एक लॉट से तिरसठ सौ का मुझे Profit हुआ है, लेकिन ये बहुत मेहनत करने के बाद हुआ है। जब ये सेल सिग्नल मिला था तो मैंने यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया। जब ये दो कैंडल यहाँ पे क्लोज हो चुकी थी तब भी मैंने ट्रेड नहीं लिया था। उन दोनों कैंडल्स का जब ब्रेकआउट नीचे की ओर हो रहा था, रेड कैंडल्स जो हैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ये दो कैंडल्स जो हैं रेड वाली, इन दोनों कैंडल्स का जो लो है, जब ये लो ब्रेक होता हुआ दिखा मुझे, तब मुझे कंफर्मेशन हुआ कि भाई ईएमए के कैंडल्स नीचे भी हैं, सुपर ट्रेंड रेड भी है, सिग्नल सेल का भी मिल रहा है। तो मैंने एक पुट बाई किया और जो Profit है वो मैंने होल्ड किया सिर्फ इकतालीस हज़ार तक आने का, क्योंकि ये एक साइकोलॉजिकल नंबर है और जो मूवमेंट में Profit मिलता है वो भाई जल्दी जाता है, ठीक है, जितना जल्दी मिलता है उतना ही जल्दी लॉस में भी कन्वर्ट होता है। तो भाई मैंने तो मैंने सीधा यहाँ पे एग्जिट मार दिया भाई। लेकिन मैंने 6000 का जो Profit लिया था उसके बाद मैंने मार्केट को बंद कर दिया भाई, कहीं भी जा, लेकिन मैं 6000 का लॉस नहीं लेने वाला हूँ। 6000 का Profit चाहे 20,000 हो जाए, लेकिन 6000 से मुझे कम नहीं करना है।
क्योंकि मैं अगर इसमें ट्रेड करता तो हो सकता था ना कि मैं यहाँ पे एक कॉल बाई कर लूँ, क्योंकि इकतालीस हज़ार का साइकोलॉजिकल नंबर है, तो यहाँ पे एक कॉल बाई करता मैं और मार्केट नीचे की ओर ले जाता तो छः हज़ार का लॉस भी यहाँ पे हो सकता था। इसलिए मैंने ओवर trading ना करके मैंने केवल Profit को बचाने की कोशिश की। तो ना तो हम लॉस को सहन कर पाते हैं भाई और ना ही Profit को सहन कर पाते हैं। ना तो पाँच सौ रुपये का Profit हमें बड़ा लगता है और ना ही हमें दो हज़ार का लॉस हमें बड़ा लगता है। ठीक है, दो हज़ार का लॉस लेने के लिए तैयार रहते हैं हम और पाँच सौ रुपये के Profit को लेकर भागने के लिए भी तैयार रहते हैं हम। तो यही साइकोलॉजी मेरी है, यही साइकोलॉजी आप सबकी है। Profit को होल्ड नहीं करते हैं, लॉस को होल्ड करते हैं, तो वही साइकोलॉजी मेरी भी है। लेकिन मैं सीख रहा हूँ और आपको सिखा भी रहा हूँ। मैंने छः हज़ार तक एक लॉट पे Profit को होल्ड करने की कोशिश की, उसके बाद मेरा सब्र टूट गया भाई, मुझे बहुत बड़ा Profit लगा एक लॉट पे छः हज़ार का, मैं निकल के भाग गया। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।